सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फाइनली गाइज, आज हम डिस्कस करेंगे कि कल, जैसा कि आप जानते हैं कल है फ्राइडे, कल bank nifty और निफ्टी किस तरह से काम करेगा। साथ में आप ये भी जानते हैं कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी, तो आपको किस तरह से ट्रेड करना चाहिए सारा प्लान हम बनाएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपसे डिस्कस ये करेंगे कि आज हमने क्या प्लान बनाया था और मार्केट ने क्या किया। ठीक है, आप चैनल में बने रहिएगा प्लीज़। वीडियो को कहीं भी अगर आप स्किप कर देंगे तो आप चार्ट को भूल जाएंगे कि यहाँ पर मैंने क्या बताया था, क्या हमारा डिस्कस था। और शायद अगर आप हमारी कल वाली वीडियो देखे होंगे तो आपको खुद आज महसूस हो चुका होगा कि मैंने आपको क्या बताया था। मैंने आपको क्लियर ये बताया था कि मार्केट कल सेकंड हाफ तक आपकी रेंज में रहेगी और सेकंड हाफ के बाद थोड़ा बहुत मूवमेंट मार्केट के अंदर आ सकता है। आप यकीन करिए, मुझे नहीं पता मार्केट में आज क्या होता, लेकिन ये चीज़ मैंने आपको कल बता दिया था। आप मेरी प्रीवियस वीडियो जाकर के देख सकते हैं मैंने क्या बोला था और मार्केट ने एग्जैक्ट किया क्या है। ठीक है, तो डिस्कस करेंगे, लेकिन आप सबसे यही मैं बताता हूं कि प्लीज़ आप प्रीवियस चार्ट देखिए। प्रीवियस चार्ट देखने में आपको बहुत सी सारी चीज़ें समझ में आ जाती है कि मार्केट का डायरेक्शन क्या होने वाला है, मार्केट में ऐसा क्या है जो हमको पकड़ना चाहिए कि मार्केट अगर यहाँ इस जगह खुलेगी तो हम ये ट्रेड लेंगे, ये जगह खुलेगी तो हम ये ट्रेड लेंगे। I hope मैं आप सबसे आशा उम्मीद यही करता हूं कि आप लोगों ने आज मेरी वजह से कम से कम लॉस किया होगा। मेरी वजह से मतलब ये है कि अगर मैंने आपको ये सारी चीज़ें आज बताया था, मतलब कल के वीडियो में जो बताया था, अगर आप उस चीज़ को फॉलो किए होंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कोई भी ट्रेड कोई भी ट्रेड हम बहुत ही सतर्कता से लेंगे और मार्केट मैक्सिमम टाइम साइडवेज रहेगी। साथ में आपके जितना भी premium है निफ्टी का, जैसे आप जानते हैं आज निफ्टी की एक्सपायरी थी, और जितना भी premium है मार्केट क्या करेगी, पूरा का पूरा ये रेंज में फंसा करके आपका मार्केट जो है तो premium खत्म कर देगी। जब खत्म हो जाएगा तो लास्ट में कोई किसी भी साइड के एक मोमेंटम देगा और थोड़ा सा मोमेंट देगा, शायद वो मोमेंटम आप कैच भी ना कर सकें। और इसी चक्कर में अगर आप आपने यहाँ पर एवरेजिंग किया होगा, जिस तरह से मार्केट यहाँ पर कंटिन्यू चली, आपने यहाँ पर कॉल बाई किया, फिर नीचे आई मार्केट, यहाँ पर आपने कॉल बाई किया, फिर थोड़ा सा आपको प्रॉफिट दिखाया, फिर नीचे आई, मतलब इस तरह से पूरा का पूरा premium जो है आज मार्केट ने गला दिया। प्लीज़ आप कोशिश करिए वीडियो को देखने की, आप समझने की कोशिश किया करिए कि मैं बताना क्या चाहता हूँ और क्यों ऐसा बताता हूँ, क्यों ऐसा मार्केट में होता है। ठीक है, देखिए मैं वीडियो मेरी लंबी हो जाती है, लेकिन अगर आप हकीकत में दिल से देखेंगे तो मैं ये आपको ज़रूर बताता हूँ कि अगर आप पहले टेन टाइम लॉस करते थे, ठीक है, अगर आप पहले टेन टाइम लॉस करते थे तो अगर आपने हमारी वीडियो देखना शुरू किया तो आपको मैं यकीन दिलाता हूं कि उस टेन में कम से कम थ्री टाइम माइनस होगा। मतलब कम से कम आप अगर थ्री टाइम भी आपने लॉस कम कर दिया तो मैं अपने वीडियो को बहुत अच्छा समझूंगा। मेरी बात आप समझ रहे हैं कि अगर आपने यहाँ पर महीने के अंदर दस बार लॉस करते थे तो दस बार में से अगर आप सिर्फ महीने में सात बार लॉस करने लगे, मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझूंगा। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि अगर आपने अच्छी तरह से मेरे चार्ट पैटर्न को फॉलो किया तो ये जो ये चीज़ है ये आपको हंड्रेड परसेंट हो करके रहेगा, ठीक है। बस आप ये कोशिश करिए कि जो मैं लेवल्स देता हूं, जो मैं लेवल्स देता हूं उस लेवल्स में अगर मार्केट पकड़ में आए तो आप मार्केट को पकड़िए, अदरवाइज मार्केट से साइड रहिए। और आज मेरे साथ यही, मैं आपको क्यों आपको बार बार ये बताता हूं, कई बार आपको बताने की कोशिश करता हूं कि हर दिन मार्केट में ट्रेड मत ढूंढिए। हर दिन मार्केट में अगर आपने ट्रेड ढूंढा वो सबसे बड़ी गलती होगी मेरे दोस्त। आप बड़े बड़े ट्रेडर को देखते होंगे, अगर उनके टाइम में, अगर उन्होंने टाइम ये रखा हुआ है, मान लीजिए कि अगर उन्होंने bank nifty का टाइम रखा हुआ है कि bank nifty अगर मेरे डायरेक्शन में, मतलब आप यहाँ से लेकर के कहाँ से, जैसे कि मार्केट अगर यहाँ ओपन होती है, अगर उनको उन्होंने अपना ट्रेड प्लान बना रखा है कि अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक में मुझे अगर कोई ट्रेड मिला तो मैं ट्रेड करूँगा, मैं ट्रेड करूँगा, और अगर यहाँ से लेकर के इसके दौरान अगर मुझे ट्रेड नहीं मिला तो फिर मैं ट्रेड नहीं करूँगा, फिर चाहे मार्केट कहीं मेरे तरफ से यहाँ हज़ार पॉइंट ऊपर चली जाए, नीचे चली जाए या हज़ार पॉइंट ऊपर चली जाए। ये रूल आपको भी बनाने पड़ेंगे। आपके ट्रेड में आपका टाइम प्लान होना चाहिए, ठीक है ना। अगर आप टाइम प्लान नहीं बनाएंगे तो फिर बताइए कि आप ट्रेडर कैसे बनेंगे। अगर आपके ट्रेड में आप अगर ना डिसिप्लिन नहीं फॉलो करेंगे तो फिर बताइए आप ट्रेडर कैसे बनेंगे। मार्केट आपकी पूरी की पूरी सुबह सिर्फ ये एक मोमेंट मिला था नीचे का, इसके बाद मार्केट यहाँ से आप देखिए हर जगह ट्रैपिंग किया है मार्केट ने, हर जगह ट्रैपिंग किया है कि नहीं किया आप बताइए। यहाँ पर मैं आपको यहाँ दिखाना चाहता हूँ, प्लीज़ थोड़ा वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप समझना चाहते हैं चार्ट में ट्रैपिंग कैसे होती है तो प्लीज़ बने रहिए, मैं सारा चीज़ आपको बताने की यहाँ पर कोशिश करता हूँ। देखिए मार्केट क्या करती है, यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, यहाँ पर रेंज में खुली मार्केट, रेंज में खुली ना, जैसे मैंने आपको बताया था रेंज में। अब मार्केट जब रेंज में खुलती इसके बाद यहाँ से आई, यहाँ से गिरावट शुरू किया। मैंने आपको क्या बताया था कि forty five thousand seven hundred five zero के नीचे अगर मार्केट आती है, मतलब bank nifty आती है, आप यहाँ पर पुट बाई करेंगे और आपका यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक सौ पचास पॉइंट का टारगेट होगा, ज़्यादा का टारगेट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा उसका रीजन मैंने आपको बता करके दिया था कि यहाँ पर ये जो प्रीवियस इसने डब्लू पैटर्न जो बनाया था, यहाँ का मार्केट सपोर्ट ले सकती है। और एग्जैक्ट देख लीजिए आप, यहीं पर मार्केट ने सपोर्ट लिया है कि नहीं लिया, आप चेक करिए, प्लीज चेक करिए। ये चार्ट का रीजन होता है मेरे दोस्त, यहाँ पर चेक करिए प्लीज। आप यकीन में हैरान हो जाएंगे कि मैंने ये क्यों बताया था। यहाँ पर, यहाँ पर मैंने बताया था, अगर मैंने नहीं बताया था तो मैं आपकी दस गाली खाने के लिए तैयार हूँ। आप यकीन करिए मैं आपकी दस गाली खाने के लिए तैयार हूं। अगर मैंने आपको ये नहीं बताया था कि मार्केट यहां से सपोर्ट लेगी और सपोर्ट लेकर के ऊपर जा सकती, इसका रीजन ये था। क्या रीजन था कि यहां पर जो बायर एक्टिव हुए हैं इनका स्टॉप लॉस लेने आएगी मार्केट। आप बताइए, मैंने बोला था, भगवान कसम, किसकी आप कसम खिलाना चाहते हैं? आप अगर मेरी बातों का यकीन नहीं करते आप तो मेरी प्रीवियस वीडियो आप देख सकते हैं। मैंने आपको डायरेक्टली ये बोला था कि मार्केट रेंज में खुल करके, रेंज में खुल करके अगर किसी भी टाइम यहाँ से नीचे चलना शुरू होगी तो आपको इसका टारगेट ये हंड्रेड परसेंट मिलेगा। और ये क्यों मिलेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये बायर कॉल बाई करके गए थे तो मार्केट उनका एसएल लेने आएगी। और आप यहाँ पर देख लीजिए मार्केट ने एसएल यहाँ पर लिया।
ये क्यों मैंने बताया, आज भी बता रहा हूँ, ये चार्ट देख करके ही मैंने आपको बताया था, कल भी चार्ट देख करके मैंने ये बताया था। फिर मैंने क्या बताया, जब इनका एसएल यहाँ पर stop loss हिट हो जाएगा तो फिर मार्केट ये डिसाइड करेगी कि फिर हमें कहाँ जाना है। हो सकता है कि इनका stop loss लेने के बाद फिर मार्केट यहाँ से साइडवेज हो जाए, फिर मार्केट ऊपर जाए, फिर नीचे आए, फिर मार्केट ऊपर जाए, नीचे आए, इसी तरह से करती आपको नजर आएगी। और आप देख लीजिए वही कहानी मार्केट के अंदर हुई, हुई या नहीं हुई। साक्षात किम प्रमाणम, वो कहावत बनी है ना कि मतलब जो आपके सामने दिख रहा है उसके प्रमाण की जरूरत नहीं है। और अगर आपको प्रमाण चाहिए तो आप मेरे कल की वीडियो देख सकते हैं। मुझे व्यूज़ की मतलब नहीं है, मुझे आपके व्यूज़ से मतलब नहीं कि नहीं आप अगर मेरी वीडियो देखेंगे तो मेरे व्यूज़ बन जाएंगे। भैया मुझे व्यूज़ से उतना कोई पैसा, इतना आमदनी नहीं आ रही है कि नहीं मैं अपने रोजी रोटी चला रहा हूँ, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आपको मेरे वीडियो देखने से थोड़ा भी, मैं बोलता हूँ रत्ती भर का भी आपको दस परसेंट का भी फ़ायदा हो रहा है ना, तो मैं ये चाहता हूँ कि एक न्यू ट्रेडर के लिए ये बहुत बड़ी उपलब्धि होगी मेरे तरफ से। बट आप ये देखिए, ये चीज़ मैंने कैसे फाउंड, फाइंड आउट किया था और मैं क्यों आपको बताया था कि मार्केट यहाँ तक आएगी। अगर forty five thousand seven hundred five zero को ब्रेकआउट किया नीचे की तरफ तो आपको यहाँ पर एक सौ पचास पॉइंट का मोमेंट मिलेगा। और आप देख लीजिए एग्जैक्ट आपको एक सौ पचास पॉइंट का यहाँ पर मोमेंट मिला है। रीजन क्या था, मैंने यही बताया था आपको कि यहाँ पर stop loss अवेलेबल है, यहाँ पर दोस्त stop loss अवेलेबल है तो मार्केट इन लोगों को stop loss लेने आएगी, बस ये रीजन था और कुछ नहीं था। मेरी बात आप समझ गए। तो आपको ट्रैप किया नहीं, मार्केट ट्रैप किया। अगर आप यहाँ पर मेरी वीडियो देखे होंगे तो आपको कोई ट्रैपिंग नहीं हुई, लेकिन अगर आप वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप हंड्रेड एंड वन परसेंट पूरी की पूरी ट्रैपिंग हुए। कैसे ट्रैपिंग हुई मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए आपने क्या किया, यहाँ पर आपने प्लान बनाया, चलिए ठीक है, यहाँ पर तो पहले शुरुआत में कोई प्लान बनाता नहीं, जैसे ही इसने ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनाया, यहाँ पर सब पहले काल में घुस गए, ठीक है। काल में जैसे घुसे तो यहाँ पर मार्केट नीचे गिरी और काल वालों को stop loss हिट हुआ। काल वालों को stop loss हिट होने के बाद यहाँ पर कुछ लोगों को इसने Profit दिया, कुछ लोगों को जब इसने Profit दिया, आप देखिए मार्केट के चला के देखिएगा, मार्केट यहाँ से गिरी, ठीक है। मार्केट यहाँ पर शुरुआत में देखिए यहाँ से मार्केट गिरती है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, चार्ट के माध्यम से मैं आपको कुछ सिखाना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर मार्केट गिरती है, गिरती है ना। इसके बाद ये फर्स्ट जो कैंडल इतनी बड़ी बनी, बड़ी ना मार्केट, यहाँ पर आप बहुत बहुत से लोग क्या करते हैं, पैटर्न पढ़ते हैं, पैटर्न पढ़ते हैं ना बहुत से लोग, कौन सा पैटर्न पढ़ते हैं पता नहीं, इसका बेबी कैंडल, पता नहीं कौन कौन सी कैंडल बोलते हैं, ये बुलिश हरामी पैटर्न और भी कुछ होती है, ठीक है। लेकिन जो भी है भैया, मैं कैंडल नहीं पढ़ता हूँ, मैं चार्ट पढ़ता हूँ। सीधी बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पर बताइए मार्केट ने जब आप लोगों को यहाँ पर ब्रेकआउट करके काल में बैठा है कि नहीं बैठा है, यहाँ पर सब लोग काल में, मैक्सिमम आदमी यहाँ पर काल में बैठे होंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर मार्केट में आप लोगों ने काल में बैठा, मार्केट क्या करती है, opretor क्या किया, यहाँ पर ट्रैप किया और ये बड़ी सी कैंडल बना दिया। बड़ी सी कैंडल बनाने के बाद यहाँ सबका stop loss इसने लिया। Stop loss लेने के बाद फिर मार्केट ऊपर गई, मार्केट ऊपर जाने के बाद फिर ये मार्केट रेंज में चली गई। अब बताइए कि जब stop loss हिट हुआ तो यहाँ तो किसी बंदे ने यहाँ तुरंत तुरंत काल उठाया नहीं होगा, नहीं उठाया होगा ना, क्यों? क्योंकि उसका तुरंत तुरंत stop loss हिट हो गया।
अब किसी ने अगर यहाँ पर कॉल बाई किया भी होगा तो इस एरिया में कॉल बाई किया होगा, कौन से एरिया में, 45,800 के ऊपर कॉल बाई किया होगा। तो जब 45,800 के ऊपर उसने कॉल बाई किया होगा और मार्केट जब ये नाटक करना शुरू कर दी यहाँ से, तो उसका बेचारे का premium ही नहीं बढ़ा होगा। और जब premium नहीं बढ़ेगा तो सिंपल बात है यहाँ पर आपका लॉस होना तो तय है, होना तय है कि नहीं, आप खुद बताइए। मार्केट है ये, यही होता है, यही ड्रामा होता है, इसलिए आपको बहुत सतर्क होकर के ट्रेड करना, मैं आपको हमेशा बताता हूँ, पहले सीखिए। अब बताइए यहाँ पर क्या ट्रेड करेंगे। अच्छा, इसके बाद ये मार्केट ने लास्ट में क्या किया, लास्ट में क्या किया, एक ऑब्वियस सी कैंडल बना करके मार्केट यहाँ पर फिर चलाकी किया, मार्केट यहाँ पर ब्रेकआउट किया। इस ब्रेकआउट वाले कैंडल को तो पकड़ना भैया बहुत ही मुश्किल होता है, कोई भी नहीं पकड़ पाता। मार्केट ब्रेकआउट करती है, यहाँ पर सबको बुलिश दोबारा बनाती है। ध्यान रखिए मार्केट का स्ट्रक्चर देखिए, यहाँ पर दोबारा मार्केट ने सबको क्या किया, बुलिश बनाया। यहाँ पर सबको काल में दोबारा बैठा दिया, क्योंकि सबको दिख रहा है ये तो बहुत अच्छी कैंडल बन गई। अब यहाँ पर तुरंत तुरंत काल में बैठो, जैसे लोगों काल बैठे तो वहां से दोबारा मार्केट नीचे आती है और इन सबको लॉस कर देती है और एसएल हिट कर देती है। एसएल हिट करने के बाद फिर मार्केट ऊपर ही, क्या मतलब है, ये नौटंकी चल रही कि नहीं चल रही, आप खुद बताइए। तो इस नौटंकी में, इस नौटंकी में आपको सिर्फ एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, जितना हो सके आप ट्रेड को अवॉइड करिए, अपने कैपिटल को आप बचाइए। प्लीज़ अपने आप कैपिटल को सेव करिए। अगर आपने कैपिटल को सेव किया है तो अगर आप मंथ के अंदर अगर आप 10 ट्रेड भी कर लेते हैं मेरे भाई, 10 ट्रेड भी आप कर लेते हैं ना, 10 से 15 ट्रेड भी आप कर लेते हैं, तो कम से कम आपको लॉस तो नहीं होगा। और अगर आपका कैपिटल बचा रहा तो आप मार्केट में बने रहेंगे, मार्केट को सीखते रहेंगे। मैं आपको बार बार वही समझाता हूँ। लेकिन अगर आपका कैपिटल उड़ गया ना, आप कुछ नहीं कर सकते। जिस दिन आपका कैपिटल खत्म हो जाएगा उस दिन आप क्या करेंगे, थोड़ी दिन के लिए तो मार्केट से बाहर रहेंगे आप, लेकिन जैसे ही आपको दोबारा कुछ कहीं ना कहीं पैसे का जुगाड़ होगा, वो पैसा आप दोबारा इस मार्केट के अंदर लगाएंगे। क्यों लगाएंगे? क्योंकि आपका ऑलरेडी यहाँ पर दस हज़ार या पचास हज़ार का लॉस हो चुका है। इस दस हज़ार और पचास हज़ार के लॉस को आप यहाँ पर रिकवरी करने आएंगे और मार्केट आपको दोबारा यही कहानी करेगी और दोबारा आपको उखाड़ के फेंक देगी। मतलब आपको मार्केट त्रस्त कर देगी, इतना त्रस्त कर देगी कि आपका मार्केट के अंदर से बिलीव मतलब बिलीव टूट जाएगा और आप बिल्कुल साइड हो जाएंगे, एकदम गुमशुदा जैसे हो जाएंगे। तो इसका सिर्फ एक ही तरीका है, पहले जल्दबाजी मत करिए, पहले सीखिए। मैं तो बोलता हूं अगर आपको कुछ नहीं आता तो पेपर ट्रेड करिए, पेपर ट्रेड करिए, पेपर ट्रेड के साथ अपनी चुल को ख़त्म करिए। जब आपको ऐसा लगे कि हाँ अब मुझे लगभग मार्केट यहाँ पर 10 से 20% समझ में आने लगी है, तब आप यहाँ पर ट्रेड करिए, लेकिन तब भी डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करिए, ठीक है। तो बहुत बहुत मैंने यहाँ पर बकवास कर दिया, शायद आप लोगों को अच्छा नहीं लगता होगा, लेकिन क्या करें, मेरा दिल है ना यही गवाही देता है कि आप न्यू ट्रेडर को, न्यू बिगिनर को लॉस नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी ठीक है, मार्केट है, आप लोगों को मेरे अलावा भी बहुत सारे यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, चार्ट एनालिसिस मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा, मुझे उससे मतलब नहीं। बस मेरा मेन ये फोकस है कि आप लोगों को थोड़ा लॉस कम हो जाए, इससे अच्छा मुझे और इससे ज़्यादा खुशी नहीं मिलेगी, ठीक है। चलिए एनीवे, तो हम डिस्कस करते हैं कि आपको कल किस तरह से bank nifty के अंदर ट्रेड करना चाहिए, ठीक है, और साथ में निफ्टी में भी किस तरह से ट्रेड करेंगे। यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर कोई ट्रेड तब तक यहाँ पर कॉल बाई नहीं करूँगा। मैं आपको दोबारा यहाँ पर बताने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्लियर बता रहा हूँ, मार्केट बहुत ट्रैपिंग करेगी इस समय। आप मतलब डाटा कोई पॉजिटिव नहीं दिख रहा है, यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा है, बस मार्केट जहाँ नहीं वहीं अबड़ दबड़ करती जा रही, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं दोबारा आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि जब तक जब तक forty six thousand three hundred seventy seven, आप इसका ये भी मान लीजिए कि जब तक 46,400 का ब्रेकआउट मार्केट ऊपर नहीं करेगी तब तक मैं यहाँ पर कोई कॉल की पोजीशन नहीं लूँगा मार्केट के रेंज में खुलने के बाद। मेरी बात समझ रहे हैं? मैं दोबारा आपको बार बार बोल रहा हूँ, इस एरिया को आप यहाँ पर बना लीजिए। अगर मार्केट कल यहाँ पर रेंज में खुलती है, रेंज में खुलने के बाद ऊपर ब्रेकआउट करती है और ये forty four, forty six thousand four hundred के ऊपर जब सस्टेन करेगी तभी मैं यहाँ पर कोई सीई की पोजीशन बाई करूँगा और मेरा जो टारगेट होगा इसके बाद यहाँ से करीब करीब 400 पॉइंट का टारगेट होगा, ये ध्यान में रखिएगा। 400 पॉइंट कहाँ तक का टारगेट, ये आपका टारगेट ऊपर बन करके आ रहा है forty six thousand eight hundred ninety two का। क्लियर हो चुका है। लेकिन मैं आपको जैसे कि बार बार हमेशा बताता हूँ, आपको इतना बड़ा टारगेट के लिए नहीं बैठना है, आपको कितने टारगेट के लिए बैठना है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट किया तो आपको ये पता है कि ऊपर क्या है, 46,500 के एक साइकोलॉजिकल लेवल है, है ना। तो मार्केट क्या करेगी, जैसे अगर आपने यहाँ पर कोई कॉल बाय किया 46,400 के ऊपर, तो आपको जो पहला टारगेट होना चाहिए 46,500 तक होना चाहिए। आप यहाँ पर अपने कम से कम 40 से 50 पॉइंट बुक करिए और बुक करके अपने को साइड हट जाना है। जब साइड आप हट जाएंगे तो मार्केट क्या करेगी, पहले 46,500 तक यहाँ पर जाएगी और 46,500 में यहाँ पर नखरा करेगी, ठीक है, कभी ऊपर आएगी कभी नीचे जाएगी। इसके बाद जब ये forty six thousand, forty six thousand five hundred four zero के ऊपर ब्रेकआउट करती है तब फिर आप दोबारा यहाँ पर कॉल पर बैठिए, फिर आपका टारगेट ये वाला होगा। मेरी बात आप समझे अच्छे से। इस तरह से आपको ऊपर की तरफ आपको ट्रेड करना है। अब नीचे की कहानी बनती है तो देखिए नीचे सिंपल बात है, ये आपकी एक ट्रेंड लाइन बन रही है, ये वाली जो ब्लू कलर की एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर ड्रा हुई है। मार्केट ने बहुत अच्छा किया है, मार्केट ने ऊपर क्लोजिंग दिया, इसका मतलब मार्केट बुलिश है, इसमें कोई शक नहीं। bank nifty बुलिश है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं चूंकि दोबारा आपको यही मैं बताना चाहता हूँ कि जब तक इसके ऊपर नहीं जाएगी मैं कॉल बाई नहीं करूँगा, ठीक है। पुट के केस में अगर गलती से मार्केट ने दोबारा, गलती से मार्केट दोबारा forty six thousand, forty six thousand zero fifty five के नीचे यहाँ पर आई तो मैं यहाँ पर दोबारा पुट में इंटरेस्टेड हो जाऊंगा और दोबारा यहाँ पर मैं पुट बाई करूंगा और जो मेरा टारगेट होगा यहाँ से लगभग लगभग 200 से 250 पॉइंट नीचे का होगा, 200 से 250 पॉइंट नीचे का होगा और जो भी टारगेट आ रहा है आपका दोबारा forty five thousand seven hundred five zero का। मेरी बात समझ के रखिएगा, ये जो ब्लू वाली लाइन है ना, यहाँ तक के टारगेट आपको दोबारा देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। क्लियर हुआ? इसका दो रीजन है। पहला रीजन तो ये है कि आपका यहाँ से मार्केट ने ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन कर देगी। मेरी बात आप समझिए, अगर आप चाहें तो इस ट्रेंड लाइन को भी आप यहाँ पर बना सकते हैं। ये लीजिए, मैंने ये भी बना दिया। अब यहाँ पर क्या होगा देखिए, मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ कि अगर मान लीजिए कि मार्केट यहाँ पर इस जगह को, इस जगह को किसी भी टाइम इधर को ब्रेकआउट ब्रेकडाउन करेगी तो आपको यहाँ पर तीन तीन दो दो तीन तीन कन्फर्मेशन मिलेगी। पहला तो ये, सपोर्ट का आपका ब्रेकडाउन होगा, दूसरा आपका ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होगा, तीसरा आपका ये वाली ऊपर से जो ट्रेंड लाइन है उसका ब्रेकडाउन होगा। इसलिए मैंने आपको बताया कि फोर्टी सिक्स थाउजेंड, या आप ये भी कहिए कि फोर्टी सिक्स थाउजेंड कोई आप ले लीजिए, फोर्टी सिक्स थाउजेंड के नीचे अगर मार्केट आती है आप यहाँ पर हंड्रेड परसेंट मतलब एक सौ पचास से दो सौ पॉइंट तक के लिए आप यहाँ पर मतलब टारगेट आप यहाँ पर ले सकते हैं। मेरी बात समझ गए आप? चलिए ये हो गया। सेम अगर गैप अप गैप डाउन के केस में आपको बताना चाहता हूँ, अगर मार्केट मान लीजिए गैप अप ओपन होती है, गैप अप, गैप अप का मतलब ये हो गया कि अगर जो अभी आपकी क्लोजिंग दिया है यहाँ पर forty six thousand two hundred one eight के दिया है, अगर ये forty six thousand four hundred के ऊपर मार्केट गैप अप ओपन होती है और इस रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करती है, आप ये रेजिस्टेंस बना लेना। अगर ऊपर सस्टेन करती है उसके बाद ऊपर जाती है, आप यहाँ पर बिल्कुल सी ई बाई करिए और आपका टारगेट मैंने बता दिया कि आपका टारगेट क्या होगा। ठीक है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड पहला टारगेट और इसके बाद फोर्टी सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड आपका दूसरा टारगेट होगा। क्लियर हो गया ऊपर का। गैप डाउन के केस में, गैप डाउन के केस में जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं आपका ये, ये बिल्कुल गैप डाउन के केस में ये सपोर्ट का काम करेगा forty six thousand zero fifty five. अगर गैप डाउन के केस में मार्केट यहाँ वापस नीचे आती है तो आप यहाँ पर बिल्कुल पुट बाई करिए और आपको यहाँ पर दोबारा आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड आपका एट हंड्रेड नाइन जीरो पहला टारगेट, ठीक है, इसके बाद आपका forty five thousand seven hundred five zero आपका दूसरा टारगेट होगा नीचे की तरफ। क्लियर हो चुका। bank nifty में क्लियर हुआ हर एक चीज़ आपको बिल्कुल मैं बहुत ही तसल्ली के साथ समझाना समझा समझा करके बता रहा हूँ। प्लीज़ आप ये वाली ट्रेंड लाइन ड्रा कर लीजिए ऊपर की तरफ और इसी हिसाब से आपको ट्रेड करना है, बाकी कोई ट्रेड आपको नहीं करना है, जल्दबाजी आपको नहीं करनी है। मेरी बात आप समझ रहे हैं। बाकी जो भी होगा कुछ अगर तो मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर दूंगा। ठीक है, चलिए अब तो हम निफ्टी का डिस्कस कर लेते हैं। निफ्टी में किस तरह से आपको ट्रेड करना चाहिए यहाँ पर निफ्टी में बताते हैं। तो आप जानते हैं कि आज थी निफ्टी की एक्सपायरी, निफ्टी महारानी की एक्सपायरी थी। निफ्टी में आप खुद यकीन करिए, मैं आपको सुबह सुबह एक लिंक दिया था, ठीक है, सुबह सुबह एक लिंक आपको दिया था कि मार्केट क्या करेगी। सुबह जब मुझे थोड़ा सा और मैं चार्ट डाटा रीडिंग किया था इसलिए मैंने आपको सुबह एक चार्ट दिया था आपको, ठीक है। पर्सनली निफ्टी एक्सपायरी के बारे में आपको यहाँ पर मैंने बताया था कि मार्केट अगर यहाँ पर गलती से गैप अप खुल करके यहाँ पर ये जो आपकी ये दो आपकी जो यहाँ पर ट्रेंड लाइन दिख रही है, ये मार्केट यही करने वाली है, यहाँ इस तरह से करेगी और मार्केट मैक्सिमम टाइम कोशिश करेगी आपके यहाँ पर क्या करेगी, आपके रेंज में रहने की कोशिश करेगी और जिस बार जिस टाइम इस रेंज को ब्रेकआउट करेगी उस टाइम आपको एक सेकंड हाफ में एक अच्छा मोमेंट मिलेगा और शायद है कि इस मोमेंट को भी किसी ने कैप्चर नहीं कर पाया होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ तक कोई ध्यान ही नहीं देता इतना, और ध्यान देते कि यहाँ पर बेचारे थक थकते यहाँ पर लॉस करके इतना बड़ा हार जाता है वो कि यहाँ पर कुछ कर ही नहीं पाता है। ठीक है, तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस ऐसे मतलब केसेस में थोड़ा सा अपने आप को आपको मतलब अपने पैसे को आपको बचाना है। जी आप खुद देखिए, आप देखिए, आप यकीन करिए इसी तरह से मैंने बताया था नहीं बताया था, खुद देखिए तो बताइए फिर क्या दिक्कत है। यहाँ पर मैंने लास्ट में एक ट्रेड देने की कोशिश किया था, लेकिन मेरे हिसाब से उस ट्रेड को भी किसी ने कैच नहीं किया होगा। ठीक है, मैंने यहाँ पर एक Hero Zero अपने ग्रुप में दिया था, लेकिन उसको भी किसी ने कैच नहीं किया होगा, और किया हो तो बहुत अच्छी बात है। मैंने अराउंड अराउंड बारह तेरह में आप लोगों को, बारह तेरह में आप लोगों को बाई के लिए दिया था, किसका, twenty one thousand nine hundred की यहाँ पर कॉल दिया था, ठीक है। और ये जो बारह तेरह वाली थी ये कहाँ तक गई थी, पहले तो ट्वेंटी फाइव तक गई थी जो मैंने एग्जिट करवाया था ट्वेंटी फाइव में, इसके बाद ये थर्टी सिक्स तक भी गई थी। तो ठीक है, आप अगर यहाँ पर किए होंगे क्या तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं क्या कर सकता हूँ बताइए, ठीक है। अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैंने, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मैं किस तरह से यहाँ पर, मैं यहाँ पर अपने ग्रुप में दिया था। यहाँ पर मैं आप देखिए मैंने ये लेवल आपको यहाँ पर देखिए bank nifty का मैंने लेवल यहाँ पर ट्रायंगल पैटर्न बना करके आपको दिया था अपने ग्रुप में, ठीक है। ये देख लीजिए यहाँ पर मैंने बना के दिया था। ऊपर का लेवल जब मार्केट यहाँ चल रही थी forty five thousand nine hundred thirty five, तो मैंने ऊपर का लेवल बना करके दिया था आपको फोर्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड का, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर मार्केट जो है तो एग्जैक्ट ये देख लीजिए आपका forty six thousand one hundred को टच करके फिर मार्केट नीचे आई, ठीक है। तो इस तरह से कुछ लेवल्स हैं, ये आप देख लीजिए, मैं यहाँ पर बना के बना बना करके देने की कोशिश करता रहता हूँ, ठीक है। तो ये देख लीजिए। अच्छा लास्ट का ट्रेड यहाँ पर था, देखिए ये मैंने ग्रुप में इस तरह से कुछ शेयर किया हुआ था, ये देखिए। अब देखिए यहाँ पर पता है क्या प्रॉब्लम होती है, यहाँ पर लोग समझते नहीं है कि बोला सर ये जो चार्ट शेयर कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है। अरे आपके सामने ऊपर कुछ लिखा हुआ है forty six thousand one hundred twenty two लिखा हुआ है ना, अगर forty six thousand one hundred twenty two लिखा हुआ है तो इसका जो एट द मनी है उसको आप बाई कर सकते हैं, ठीक है आप, लेकिन इसके साथ साथ आप अपने रिस्क रिवार्ड का जरूर ख्याल रखिए। अब यहाँ पर देखिए इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जो यहाँ पर आपका ये कुछ रेड एरिया बना हुआ है और ग्रीन एरिया, इसका मतलब ये हुआ कि मार्केट अभी चल रही ऊपर, ऊपर चल रही ना। जब कभी मार्केट आपको यहाँ forty six thousand zero six zero में आए, मेरी बात आप समझिएगा, ठीक है, अगर ये मैंने बना करके दिया और forty six thousand zero six zero में आए तो आपको यहाँ पर क्या, क्या पोजीशन बाई करना चाहिए आप खुद बताइए। यहाँ पर इसका मतलब है कि आपको यहाँ पर मार्केट ऊपर जाएगी, जो ग्रीन एरिया है वो मार्केट ऊपर जाने की है और नीचे आपका Stop loss है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिए मार्केट यहाँ पर आई या नहीं आई, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद ये मैंने अपने ग्रुप में यहाँ पर चार्ट शेयर किया था, निफ्टी twenty one thousand nine hundred की कॉल आपको बारह और चौदह के बीच में बाई करना है, ठीक है, तो वो हो गया। अच्छा ये देखिए bank nifty का था, ये मैंने शेयर किया हुआ था दो बज के छब्बीस मिनट में, यहाँ पर चेक कर सकते हैं आप, कहाँ पर, हाँ ये लीजिए, ठीक है। यहाँ पर जैसे मार्केट इसके नीचे आई मतलब forty six thousand zero six zero के अंदर, और मार्केट जैसे ही आपका बाई हुआ, इसके बाद मैंने ये क्या कर दिया, पूरा रेड वाला एरिया मैंने हटा दिया। इसका मतलब ये था कि आपका अब Stop loss यहाँ पर जीरो हो गया, अब आपको यहाँ पर कोई भी प्रॉफिट ही होगा, आपका लॉस नहीं जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं कि मार्केट ने क्या किया है, आपका forty six thousand zero six zero या forty six thousand zero six मतलब फोर जीरो से मार्केट ने रिटर्न लिया। और आप यहाँ पर देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना टारगेट लेना चाहिए, ठीक है। इसकी मैं बात कर रहा हूँ bank nifty की। और यहाँ पर जो मैंने निफ्टी का दो कॉल बाई के लिए लिया था twenty one thousand nine hundred की, यहाँ पर देखिए वो बारह चौदह से लेकर के फिर ये अठारह और अठारह रुपये नब्बे पैसा, इसके बाद ये लीजिए इक्कीस रुपये दस पैसा और ये ट्वेंटी फाइव तक गई थी। इसके बाद ये आप निफ्टी के ले लीजिए जो मैंने यहाँ पर शेयर किया हुआ था, ये आपका forty six thousand zero six zero से आपके forty six thousand one twenty nine. इसके बाद मैंने ये बता दिया था कि यहाँ पर आप चाहें तो बाई कर सकते हैं, मतलब एग्जिट कर सकते हैं, और ये twenty one thousand nine hundred वाली कॉल है, ठीक है। तो ये देखिए bank nifty का मतलब देखिए अब टारगेट आपके ऊपर है ना सर कि आपको कितना टारगेट बुक करना है। चालीस पॉइंट, जैसे कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ, चालीस पॉइंट पचास पॉइंट चाहिए बस, हो गया, इतना इनफ होता है।
आप अभी एक लाट में ट्रेड करते हैं ना, इसलिए आपको लगता होगा कि नहीं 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 यार, ये बहुत छोटा प्रॉफिट है। लेकिन आप खुद सोचिएगा कि जब आप कभी 10 लाट और 15 लाट में आप ट्रेड करने लगे तब आपको ये प्रॉफिट में असली मजा आएगा। तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ, पहले अभी सीख लीजिए आप, पहले आप सीख लीजिए, इसके बाद आप आराम से फिर ट्रेड करिएगा, आपको बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया काफ़ी बकवास, बाकी आपको पसंद आया हो या नहीं हो ये तो अब क्या बताएं हम, लेकिन चलिए हम बकवास तो करते ही हैं खैर वीडियो में। तो यहाँ पर चलिए हम निफ्टी के बारे में डिस्कस करते हैं कि निफ्टी में आपको कल किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए सिंपल है बहुत, निफ्टी में भी जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरा जो टारगेट था निफ्टी का वो twenty one thousand nine hundred three zero पहला था, twenty one thousand nine hundred seven zero मेरा दूसरा टारगेट था। और आपको देख करके हैरानी होगी कि मार्केट ने वही एग्जैक्ट लेवल वहाँ पर टच किया। मार्केट रुक के गई, कहाँ गई, कैसे गई, ये हमें नहीं पता है, लेकिन जो मैंने टारगेट दिया वो मेरा टारगेट अचीव किया मार्केट ने, ठीक है। और मैंने ये भी बताया था कि अगर मार्केट गलती से twenty one thousand nine hundred seven zero के ऊपर ब्रेकआउट किया तो फिर ये आपको twenty two thousand zero zero five का लेवल आपको नजर आएगा। ये मैंने कल बोला था, बोला था ना। चलिए ठीक है, एनीवे तो ये तो कल का डिस्कस हो गया। अब चलिए हम मतलब कल जो आगे काम काज करने वाले हैं वो कैसे काम काज करेंगे। यहाँ पर देखिए मार्केट अभी भी कोई अच्छी खास यहाँ पर बढ़त नहीं है, इसमें कोई ऐसा मतलब भारी वो सोचने वाली ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मार्केट देखिए अब काम कैसे कर सकती है। मार्केट में काम करने का तरीका आपका यही है कि जब कभी भी मार्केट आपकी इसके ऊपर जाएगी, कितना twenty one thousand nine hundred seven zero के ऊपर जाएगी, तभी आपको यहाँ पर कोई कॉल का पोजीशन बाई करना चाहिए। और आप यहाँ पर क्या आपका टारगेट होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है, यहाँ पर twenty two thousand zero five आपका पहला टारगेट होगा। इसके बाद नेक्स्ट फर्दर टारगेट आपका ये वाली लाइन होगी, ठीक है। आपकी ऊपर वाली जो लाइन है वो होगा जिसका कि टारगेट आ रहा है twenty two thousand zero seven zero का, ठीक है, ऊपर की तरफ। ये बात क्लियर हो चुकी है ऊपर के लिए। नीचे के लिए अगर मार्केट मान लीजिए कि यहाँ पर नीचे, नीचे का मतलब ये है कि अगर मार्केट यहाँ पर twenty one thousand eight hundred seven zero के नीचे आए, ठीक है, twenty one thousand eight hundred seven zero का मतलब ये मानिए कि ये वाला एक आपका ये वाला एरिया है, ये आपका मार्केट अगर मान लीजिए यहाँ पर कहीं खुलेगा तो ये आपका एक सपोर्ट का हंड्रेड परसेंट काम करेगा। इस चीज़ का आपको ये चीज़ भूलना नहीं चाहिए। क्यों सपोर्ट का काम करेगा? यहाँ पर जो मार्केट ने लिक्विडिटी क्रिएट किया है ना, यहाँ पर जो मार्केट ने लिक्विडिटी क्रिएट किया है इस जगह, ये, ये पूरा एरिया आपका यहाँ पर सपोर्ट का काम करेगा। तो पुट आपको थोड़ा सा अवॉइड करना है, पुट मेरे तरफ से आपको थोड़ा सा यहाँ पर अवॉइड करना चाहिए अगर मार्केट रेंज में खुल करके नीचे जाती है तो, ठीक है, अवॉइड करना चाहिए। क्यों अवॉइड करना चाहिए? यहाँ पर देखिए एक ये ट्रेंड लाइन है आपकी, यहाँ पर आप ये ग्रीन वाली जो एरिया आपको दिख रही है ना, यहाँ पर देखिए ये ट्रेंड लाइन मैंने खींचने की कोशिश किया है, ठीक है, आप भी ये ड्रा कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए ये ग्रीन वाली आप ट्रेंड लाइन देखिए, सबसे पहले ग्रीन वाली ट्रेंड लाइन देखिए, तो मार्केट क्या कर सकती है, कल आपका यहाँ पर आ सकती है। देखिए यहाँ पर अगर रेंज में खुलेगी ना मार्केट, ये ऐसे करके इसका सपोर्ट लेगी। इसका सपोर्ट लेगी, लेने का दो कारण है, एक तो आपको ये लिक्विडिटी वाला एरिया जो है ना यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पर जो यहाँ पर डिमांड जोन है यहाँ पर सपोर्ट ले सकती है और साथ में इसका आपको सपोर्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या है कि मार्केट सपोर्ट लेकर के वापस ऊपर जा सकती है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप पुट, हाँ पुट एक केस में आप बाई कर सकते हैं अगर आपको यहाँ कहीं ऊपर मतलब टॉप में अगर मान लीजिए यहाँ पर मार्केट कहीं आपको मिलती नजर आए यहाँ पर, और यहाँ से चल करके इसका ब्रेकडाउन कर दे, यहाँ पर इसका किसका मतलब twenty one thousand nine hundred one zero का ब्रेकडाउन कर दे नीचे की तरफ, तो फिर आप यहाँ पर स्कैल्पिंग कर सकते हैं। आपको लगभग लगभग यहाँ से तीस से चालीस पॉइंट आपको मिल जाएगा। कहाँ तक का मिल जाएगा, पहला तो टारगेट आपका यही ये वाला होगा, मतलब ये आपका यहाँ पर स्टॉप लॉस लेने की कोशिश करेगा। इसके बाद यहाँ पर ये आपको टारगेट यहाँ तक देने की कोशिश ये करेगा। उसका रीजन है, उसका रीजन पता है क्या है, यहाँ पर क्यों देगा, क्यों? क्योंकि ये जो आपकी ट्रेंड लाइन है, एक तो ट्रेंड लाइन है, देखिए एक तो ये ट्रेंड लाइन है, एक आपका सपोर्ट है, दूसरा यहाँ पर लिक्विडिटी है। अभी भी यहाँ पर जो यहाँ पर कॉल वायर है उनके अभी स्टॉप लॉस बचे हुए हैं, तो मार्केट क्या करेगी, यहाँ पर अगर रेंज में खुलती है इसके बाद यहाँ तक आने की कोशिश करेगी। क्लियर हो चुका है ये बात। अच्छा, अब गैप अप गैप डाउन के केस में देखिए, अगर मार्केट मान लीजिए गैप ओपन हो गई, गैप अप का मतलब हो गया जैसे आपको मार्केट यहाँ पर क्लोजिंग दिया है कितने में, twenty one thousand nine hundred one zero में इसने क्लोजिंग दिया है। तो अगर गैप ओपन होती है तो लगभग लगभग ट्वेंटी वन थाउजेंड मान लीजिए कि नाइन हंड्रेड सेवन जीरो के ऊपर ही गैप ओपन होगी। तो अगर इसके ऊपर होती है तो ये आपको ध्यान देना है कि ये सपोर्ट जो आपका यहाँ पर रेजिस्टेंस अभी काम कर रहा है ये फिर इसका सपोर्ट बन जाएगा। तो मार्केट इसके ऊपर रहती है, सस्टेन करती है, नीचे आती। अगर twenty one thousand nine hundred seven zero के ऊपर सस्टेन करती है तो आप बिल्कुल यहाँ पर कॉल बाई करिए और आपको टारगेट मैंने ऊपर की तरफ बता दिया, ठीक है, twenty two thousand zero zero five and twenty two thousand zero seven zero का आपका ऊपर का टारगेट होगा। क्लियर हो चुका है। मार्केट मान लीजिए गैप डाउन खुलती है, गैप डाउन के केस में एक अच्छा सिस्टम आपको ये हो जाएगा कि मान लीजिए यहाँ पर मार्केट गैप डाउन खुले, इधर कहीं खुल जाए, तो यहाँ पर आपको ये देखना है कि एक तो ये लिक्विडिटी यहाँ पर बहुत अच्छी एरिया है, तो यहाँ पर सपोर्ट लेकर के अगर मार्केट ऊपर जाए यहाँ पर, तो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर दोबारा आपको कॉल ही बाई करना चाहिए और फिर आपका टारगेट पहला आपको ये वाला देगा, फिर सेकंड टारगेट आपको फर्दर ऊपर की तरफ देगा। मतलब मेरी बात समझ के, गैप डाउन के केस में अगर मार्केट यहाँ पर सस्टेन करके ऊपर जाती है तो आपको यहाँ पर कॉल बाई करिए, आपका टारगेट ऊपर की तरफ मिलेगा। अगर गैप डाउन मार्केट खुल जाए आपको पुट तब बाई करना है मेरे दोस्त मेरे भाई। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि गैप डाउन के केस में मान लीजिए गैप डाउन यहाँ पर मार्केट खुले और गैप डाउन के केस में मार्केट इस एरिया को ब्रेकडाउन दे दे किसी भी टाइम, ठीक है, जो कि आ रहा है twenty one thousand eight zero seven का। अगर इसका ब्रेकडाउन दे दे मार्केट तो फिर आपको यहाँ पर हाथों हाथ पहला टारगेट आपका ये वाला आपको देख रहा है ना, twenty one thousand seven hundred six sixty seven का पहला टारगेट, इसके बाद नेक्स्ट टारगेट आपका ट्वेंटी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का मिलेगा नीचे की तरफ। क्लियर हुआ? पूरी पिक्चर आपको समझ में आई कि नहीं आई बताइए, आई समझ में ना? तो इस तरह से ही आपको ट्रेड करना है। प्लीज़ ये सारी लाइंस आप ड्रा कर लीजिए, ये आपको बहुत काम आने वाली हैं और आप जानते हैं कि आपको हर दिन काम आ रही है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश करता हूँ। प्लीज़ सारी की सारी ट्रेंड लाइन आप ड्रा करिए और इसी तरह से आपको मार्केट के अंदर कामकाज करना है, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को वाइंड अप कर, वाइंड अप करना चाहता हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ अपने पैसे को बचाइए। साथ में अगर आप नए आए हमारे चैनल में तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में कमेंट जरूर करिएगा। Okay, bye bye and good night, enjoy करिए।